हेला दोस्तों में पुद्धीबादूत अमाग हमरे चल्रवर आपका स्वगत करता हूँ जैसे कि आज हम सीखेंगे जो भी आसाम में एक फोरम दे रहा है उस फोरम को कैसे फिलाप करें जैसे कि आपका घर आसाम पे है लेकिन आप दुसरी स्टेट पर काम कर रहे है जैसे कि बैंगलोर, डिली, राजस्तान आप जिसी स्टेट पर काम कर रहे हैं लेकिन आप लोकडाउन से बज़े से आप घर नी जा पा रहे हैं तो आसाम स्टेट सरकार ने एक आपको आर्थिक सोयोग के लिए कुछ पैसे दे रहा है उस पैसे को आप कैसे एकाउंट में ले इस विशाय में हम सिखेंगे और एक फरम दिया हुआ जो आसाम सरकार ने उस फरम को कैसे फिलाप करें और अपने एकाउंट में कैसे पैसे प्राप्त करें आसाम सरकार की आर्थिक सोयोग लेने के लिए अगर आपने calling नहीं किया है तो तो आप क्या करेंगे मेरे वीडियो के description में जाएंगे उसके बाद उहाँ पर number लिखाओगा उस number पर calling करेंगे करने के बाद आपको 48 आवार्स की अंदर आपको एक SMS भेज दिया जाएगा उस SMS में आपका link रहेगा उस link को open करेंगे और forum को कैसे बरना है हम इस वीडियो में जानेंगे चल चलते इस topic पर start करते हैं जो भी आपने forum बढ़ा है forum का इस्टेटर कैसे चेक करेंगे हम इस वीडि कर दिजिएगा bell icon call और संब बढ़ा दिजिएगा ताकि हर वीडियो हम डाले आप सबसे पहले देख पाए चले चलते स्टार्ट करें देखिए सबसे पहले आपको ऐसा SMS की एक संदेश भेज दिया जाता है एसा एक link भेज दिया जाता है जो आपको क्लिक करके forum को details भरना है उसके बाद एक चीज बात बता रहा हूँ जैसे कि आपको 88 hour के अंदर अंदर इस forum को आपने फिलाप करके नहीं भेजा या submit नहीं किया तो आपको call करेगा उसके बाद आपको जो भी इस forum में details भरा जाता है वो details आपको phone पर ही push ले आ जाएगा इस वीडियो में हम पर क्लिक किजएगा जैसे आप link पर क्लिक करेंगे उसके बाद open करेंगे link जैसे आप open करेंगे देखिए उसके बाद आपको ऐसे एंटर पर साएगा mobile loading हो रहा है जैसे कि mobile पर देखिए मैं mobile पर ही दिखाऊंगा उसके बाद आपको जैसे loading लेगा धुरदे time के लिए forum खु करेंगे नीन को क्लिक करेंगे फिर से आंवhole करेंगे वर्म खेल जाए नहीं तो क्छुल के गाए इस तीन ओप्शन को आपको क्लिक करेंगे उसके बद आपको फिर्म को ख़ रह Whereas तो आपको पके लिखालेंगे टैसे कि यहां पे उसकेजि़ां के आपको अम अप्मार बाध आप काई नाम डालना है उसके बात आप पर जूंढे चुना है उसके बात आपको जिस कैटेगरी पने पर करते ऊस के चून सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखें, मैं private limited company लेक किया, उसके बद आपको, scroll down करते हैं, यहाँ पर देखें, get my current location, इस पर click करेंगे, तो आपका current location यहाँ पर automatic fill हो जाएगा, जैसे कि मैं current location पर click करेंगे, उसके बद अलाओ करेंगे, जैसे आप अलाओ करेंगे, थोड़ दिर वेट कीजिए, इसके बद देखें, आपका pin kaat automatic भर जाएगा, उसके बद आपको जो भी जहाँ पर stayd hay वो भर जाएगा, उसके बद आपका यह जो, एडरेस आजाएगा, ओठ ऑड़ जाएगा, अगर address में गलती है, तो यहाँ पर click करके, आप address आप साही कर सकते हैं, देखें, उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए family members जैसे कि अगर आप आसाम से बाहर state में कोई दूसरे state में रह रहे है या काम कर रहे है पड़ाय कर रहे है उस आपके साथ साथ कौन है जैसे कि ममी डाडी बेहन जो भी है या उनका नाम लिख दीजिए उसके बाद yes लिख दीजिए relationship से लिख किजिए जो भी आपके साथ है या आप उनके साथ हो पांस लोगों को member में जोड सकते हैं जैसे कि आपका भाई, बहन, sister, mother जो भी आपके साथ अभी बाहर काम कर रहे है या रह रहा है आप भी उनके साथ रह रहा है तो उनका नाम या भी details भर सकते हैं अगर आप अकले रह रहा है अकले काम कर रहा है तो उनको blank भी छोड़ सकते हैं उसके बाद scroll down किजिए का सबसे नीचे का दर आप देखिए family members currently in home इसका मतलब है कि आपका जो भी आसाम पर घर है तो आप तो दूसरे स्टेट पर रह रहे हो आसाम के इलाबा आप दूसरे स्टेट से यह भरेंगे आपका घर पर कौन है या आपका family details भर देंगे जैसे कि एक family का नाम लिखना है आपका भया का लिख दीजे आपको जेंडर स्टेट करना है उसके बात आपको एक mobile नमर डालना है जो आपने नाम डाला ममी डादी पिताजी बेहन जिसका भी डाला उनीका mobile नमर डाल दीजे फोन करेगा बेरिप्शन के लिए गवर्मेंट दौरा उसके बात आपको एक बेरिप्शन किया जाएगा उसके बात आपको यहां पर डिस्टिक सिलेक करना है उसके बात आपको जैसे डिस्टिक सिलेक करना है उसके बात आपको यहां पर पीन कोट डाल देना है उसके बात आपको क्या करना है पुलिस इस्टेशन का नाम डालना है उसके बात आपको यहां ग्राम पॉंचाइट का अपको डालना है देखिए बैंक डीटेल में आपको वोनरर अकाउंट ही रहना है उसके बाद आपको जो एकाउंट्स कोट है आपका पाजबुक पर मिल जाएगो ओसे किसटीट रहने है उसके देखको आपको S kan चलए जो आपका करने के बाद आपको सबसे पहले आपको पूरा फरम को आची तरह एक बार देखना है किसे आपने फिल आप क्या सही है की नहीं उसके बाद आपको सबसे नीचे देखिए submit request पर click करना जैसे आप submit request पर click करेंगे जैसे आप submit request पर click करेंगे submit request पर click करते आपके पास जो भी आपने भरा है details वो Assam government की पास चला जाएगा उसके बाद आपको verification की call आएगा एक उसके बाद जो भी आपने number दिया था घर में जो गाओं का number या Assam का जो भी 條 College जेक करने के वालै जैसे करने के ले रोड्य करेंगे एंगा इसे लिंग वापस क्रेंग करेंगे जो भी आपने फारम समिट कर समिट करने के लिए चेक होह जैसे आप लिंआ की तो आप फिर से आपको ब्राजर ओपर ऑपिन करना है जिसे आप ऑपिन करेंगे उसके économique देखिए मेरे पास कॉलिंग आ चुका था मेरा वेरिपाय हो चुका है यहां भी बता रहा है कि आपका वेरिपाय हो चुका है पैमेट प्रोसेसिंग में है आपका भी वेरिपाय होने के बाद ऐसे इस्टर दिखाये जाएगा उसके पैमेट आने के बाद आपको पैमेट सक्स स्पूल दिखाये जाएगा थैंक यू बहरी माच दोस्तों वीडियो देखने लिए बहुत बहुत धन्यवाद बिलते हैं आगली वीडियो पर